रेड आइकन पर क्विक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब केजिए और बेल आइकन पर किलिए करें ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन मिलती रहे हेलो फ्रेंड सवगत आपका हमारी नई वीडियो में आज की वीडियो में देखेंगी किस तरह से डी सी मोटर को सब्सक्राइब किस तरह से करते हैं आज की वीडियो में देखेंगे वह हम पुरानी वीडियो से बता चुके हैं तो आज हम डारेक्ली इसका डाइग्राम देखते हैं फिर हम इसको वर्किंग देखेंगे दोस्तों यह हमारा 4-point starter का डाइग्राम है आप देख सकते हैं इसका डाइग्राम और इसका construction working लगबग लगबग 3-point starter के जैसी वह होती है यह हमारे resistance जिसको हमको vary करना यह हमारा stud है handle जिसको गुमा के आगे लाना है यह हमारी no volt holding coil है यह हमारा overload coil है यह DPC switch है हमारे पास यह कम जादा कम जादा करते रहते हैं तो इसमें कई बार क्या effect हो जाता है कई बार ये खराब होने के chances होते हैं तो उस drawback को दूर करने के लिए हम लोगों ने एक protective resistance लगा दिया इससे होता किया जब भी resistance vary होता है तो जो current में changes होते हैं उस changes को ये protective resistance प्रोटेक्ट करता है और हमारी nvc को खराब होने से बचाता है बाकि पूरी वरकिंग आप देखेंगे three point starter के जैसी ही है कोई भी फरक नहीं है हमने प्रोटेक्टिव रजिस्टर को nvc को साथ सीरीज में करेंग नहीं किया है हमने protective resistance को line के साथ आप देखें लाइन आ रही है एक line terminal हमारे ओवरलोड कोल में दिया है और एक दूसरा line to terminal हमने एन वीसी कोल में दिया है सो बेसिकली सब कुस्छ सेम है बस इसमें लाइन के दो terminal आ गए तो इसलिए यह one two three and four four terminal हो गया four point हो गया इसलिए इसको हम कहता है four point starter सो अब हमने यह देख ले अब हम इसका practically देखेंगी कैसे होता है तो दोस्तों जैसा कि आपने डाइगराफ में पहले ही देख चोके हैं किस तरह से इसका construction था ना वहां practically देखते हैं यह हमारा four point starter है four point लेखा भी है मगर लेखने दिसे कुछ नहीं होता अगर आप देखेंगे यहाँ पर इंटरेली एक दो तीन चार एक लाइन मन लाइन टू फील्ड और आर्मिचर के चार वायर निकल लगे हैं सेम construction उसी की तरह है जो three point starter था उसी की तरह है फरक क्या होता है इसके अंदर चार वायर होता है अब आप देखें इंटरेली सब कुछ connected है इसमें यह स्टड है सब वायर के resistance connected है जो की asbestos की sheet पर होते हैं और जो handle, nvc coil, overload coil यह सब connected होते हैं हमारे वेकलाइड की sheet पर अब आप देखेंगे जैसे हमारी motor start होगी और यहां पर सबसे जादा resistance होता है जैसे आके बढ़ाऊंगा मेरी motor start हो जागी और काम करना start कर देगी supply मिलने से यहां पर होता protection के लिए nvc coil की सुरक्षा के लिए जैसी सबला योग पर होगा यह अपनी जगे पर चलेएगा तो यह इसकी भोती आसान और easy construction है वैसे आप लोग चाहें तो practical है कि प्रोजेक्ट के रूप में 3.45 starter बना भी सकते हैं तो अब हम इसको मोटर पर वर्क करा के देखते हैं कि क कर देखते हैं